हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Pinki ka best kitchen में। तो आज मैं egg curry बनाने वाली हूँ। तो देखिए, हमने उबले हुए अंडे लिए हैं और इसका जो छिलका है वो हम हटा लेते हैं। हम बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं egg curry. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो एक लाइक they दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो आप मेरी देख सकें। तो देखिए, हमने सारे अंडे को छील लिए हैं और इस पर छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे चाकू की सहायता से, या फिर चा आप चाहें तो ये कांटे वाला जो चम्मच होता है उसकी सहायता से भी इसमें छेद कर सकते हैं। और यहाँ छेद करना बहुत बहुत ज़रूरी है, नहीं तो तलते समय इस इसको फटने का चांस रहता है और हमारे हाथों पर पड़ सकती है छींटें। तो देखिए, हमने सारे अंडों में छेद कर लिए हैं। और यहाँ हम ले रहे हैं प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक और दो लाल मिर्च। अब इन सबको हम पेस्ट बना लेंगे। मैं यहाँ सिलबट्टे पर पीसकर इसका पेस्ट बनाऊंगी। आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर में भी इसका पेस्ट बना सकते हैं या फिर जो आपको सुविधा अच्छा लगे। तो देखिए, हमने टमाटर भी पीस ले रहे हैं इसी में। तो देखिए, हमारा पेस्ट पीस के तैयार हो चुका है और इधर हमारा कढ़ाई गर्म है तो उसमें हम डाल रहे हैं सरसों का तेल और उसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी और साथ ही एक छोटी चम्मच के बराबर चीनी हमने डाला है। आप चाहें तो इस चीनी नहीं भी डाल सकते हैं। तो देखिए, हम यहाँ चीनी मेल्ट कर ले रहे हैं और इसी में हम अंडे को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ हमने चीनी मीठे करने, egg curry को मीठा करने के लिए नहीं लिया है, हमने सिर्फ कलर, अंडों पर कलर आने के लिए लिए हैं। तो अगर आप नहीं डालना चाहते तो नहीं भी डाल सकते हैं, सिर्फ हल्दी डालकर फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए, अंडों पर किस तरह से कलर आया है, कितना सुंदर लग रहा है।
तो हमने इसी तरह सारे अंडे को तल लेंगे। बहुत अच्छे से तलना है, इसे उलट पलट कर। बहुत ज़्यादा भी नहीं तलना है, नहीं तो फिर वो सख्त हो जाते हैं। तो देखिए इसमें इस तेल में ही हम डाल रहे हैं तेज़पत्ता और इसमें हम डाल रहे हैं पेस्ट जो हमने सिलबट्टे पर पीसा था और इसे अच्छे से भूंज लेते हैं। और साथ ही इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सबको मिलाकर हम भून लेते हैं। और साथ ही इसमें हम डाल रहे हैं कूटी कूटी हुई काली मिर्च। आप पाउडर भी डाल सकते हैं काली मिर्च का। और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और हमें मसालों को बहुत अच्छे से भूनना है, लगभग पाँच से छः मिनट। थोड़ा सा हम पानी उसमें ऐड करके भूनेंगे, क्योंकि मुझे लग रहा था कि मेरा मसाला बहुत ज़्यादा सट रहा है। तो हम इसे इतना भूनेंगे कि जो तेल हो, मसाला है, जो तेल छोड़ दे। तो देखिए हमारा मसाला किस तरह से भुंजा हुआ है, आप सब देख सकते हैं। मसाला जो है वो तेल छोड़ चुका है। तो थोड़ा सा इसे हम और भून लेते हैं ढककर। अब ये बिल्कुल रेडी है तो इसमें हम डाल देते हैं पानी ग्रेवी के लिए। आप चाहे तो अपनी इच्छा अनुसार ग्रेवी पतला या गाढ़ा रख सकते हैं। तो देखिए हम ग्रेवी को चेक कर ले रहे हैं। तो यहाँ हमारा ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। तो इसमें हम डाल देते हैं अंडे और इसे ढककर एक दो उबाल आने देते हैं।
तो देखिए हमारा यहाँ egg curry बिल्कुल रेडी है। अब इसे आप लोगों को सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए कितना टेस्टी है। आप लोग मेरी रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।